नमस्कार, स्वागत है आपका स्टार्ट Investment में। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक TATA के छोटे से सस्ते शेयर के बारे में इंफॉर्मेशन देने वाला हूं। और TATA के छोटे शेयर ने HUL की हवा निकाल रखी है। HUL आप लोगों को पता है एफएमसीजी सेक्टर में एक दिग्गज कंपनी है और अगर मैं इस TATA के छोटे से शेयर के HUL के साथ कंपैरिजन कर रहा हूं तो वो केवल इसीलिए क्योंकि HUL अपने आप में दिग्गज कंपनी है और हमेशा रहेगी, जहां तक अभी तक उसका पूरा का पूरा क्वालिटी है, वैल्यूएशन है। लेकिन अगर हम बात करें MULTIBAGGER stocks की कि MULTIBAGGER रिटर्न्स अभी कौन दे सकता है, तो TATA का एक छोटा सा शेयर है जो कि पूरा कंपटीशन दे रहा है एफएमसीजी सेक्टर में। तो चलिए, नोमुरा की पसंद भी है ये, साथ ही साथ अभी हाल ही में इसने यूएसए में एक डील की है, शेयर में आग लग जाएगी। तो एक बार डिस्क्लेमर को यहाँ पे रीड आउट कर लीजिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो में आगे। सबसे पहले कुछ डेटा आप लोगों को दिखाना चाहूँगा एफएमसीजी सेक्टर। अब देखेंगे ती 31 मार्च 2021 और 31 दिसंबर 2020, यहाँ पे अगर आप चेंज देखेंगे तो बहुत कम चेंज आया है। किस सेक्टर में? एफएमसीजी सेक्टर में। ये देख लीजिए, किसी शेयर में इमामी में मात्र 15% का चेंज आया तीन महीने में, प्रॉक्टर एंड गैम्बल में मात्र 14% का, यहाँ देखेंगे वरुण बेवरेजेस में मात्र 10% के आसपास, TATA कंज्यूमर लगभग 8.5% के आसपास, यूनाइटेड ब्रेवरीज लगभग 4.5%, आईटीसी लगभग 5.5%। वहीं अगर आप अदर सेक्टर से, चाहे बैंकिंग सेक्टर हो चाहे आईटी सेक्टर हो, इन सेक्टर से कंपैरिजन करेंगे तो एफएमसीजी अभी भी पीछे चल रहा है। चाहे ऑटो सेक्टर हो, मतलब केमिकल सेक्टर हो, फार्मा सेक्टर हो, सभी से पीछे चल रहा है एफएमसीजी सेक्टर। तो एक उम्मीद दिखाई दे रही है अब, क्योंकि एफएमसीजी सेक्टर को भागना चाहिए, क्योंकि बहुत पीछे ये अभी चल रहा है, लगाड़ चल रहा है और यहाँ पे मौका मिल रहा है अच्छे अच्छे शेयर उठाने का। तो जिस शेयर के बारे में मैं आज बताने वाला हूँ आप लोगों को, उसके रिटर्न की हिस्ट्री मैंने आप लोगों के सामने ये लगाई है। हमेशा बात करूंगा लॉन्ग टर्म के रिटर्न्स की, चाहे एक दिन एक साल, ये मेरे लिए मायने ज़्यादा रखता नहीं है। हमेशा लॉन्ग टर्म के रिटर्न 5 साल और 10 साल। 5 साल में देख लीजिए स्टॉक ने रिटर्न दिए हैं 430% के और सेंसेक्स ने 97% के। 10 सालों की बात करें तो 546% के रिटर्न दिए हैं पर्टिकुलर शेयर ने, TATA के सस्ते शेयर ने। आप लोगों को पता ही है हाल ही में TATA ग्रुप और साइरस मिस्ट्रीन के बीच भी कुछ कंट्रोवर्सी चल रही थी, जिसमें कि TATA ग्रुप को अच्छी खासी जीत यहाँ पे मिली है। उसके बारे में ज़्यादा नहीं, शेयर के बारे में ज़्यादा हम लोग यहाँ पे फोकस करने वाले हैं। मिस्टर रतन TATA जी आप लोगों को पता ही है, ज़बरदस्त इंसान। और यहाँ पे अगर हम लोग देखेंगे तो 10 साल का रिटर्न जो शेयर का है 546% का, यानी कि 5.5 गुना कर दिया है अपने शेयर होल्डर के पैसों को 10 सालों के अंदर ही। यानी कि हर साल आप लोगों के पैसों को या 2 साल में एक बार डबल ये शेयर आप लोगों के पैसों को कर देता है।
ज़बरदस्त शेयर है। बॉलिंजर बैंड भी यहाँ पे हम लोग देखेंगे तो बुलिश है, मूविंग एवरेजेस भी देखेंगे तो बुलिश है कंपनी के। कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन आप लोगों को बताना चाहूँगा। कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन है उनसठ हज़ार नौ सौ पंद्रह करोड़ रुपए का। अच्छी खासी कंपनी है। करंट मार्केट प्राइस भी बताऊंगा, 52 वीक का हाई छह सौ चौवन का है, 52 वीक का लो दो सौ चौंसठ रुपए का। डिविडेंड यील्ड लगभग 0.42% के आसपास की और शेयर का प्राइस टू अर्निंग रेशियो 70 के आसपास का है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 10% के आसपास, रिटर्न ऑन इक्विटी 6% के आसपास का है और ऑलमोस्ट Debt FREE ये एफएमसीजी स्टॉक है। अभी तक आप लोगों ने अंदाज़ा लगा लिया होगा, अगर मैं TATA के एफएमसीजी स्टॉक के बारे में बात कर रहा हूं तो आप लोगों को अंदाज़ा लगा लेना चाहिए। साथ ही साथ यहाँ पे देखेंगे कैश इक्विवेलेंट 2281 करोड़ रुपए के और डेट कंपनी के ऊपर 1461 करोड़ रुपए का है, यानी कि ऑलमोस्ट Debt FREE कंपनी है और कभी भी कैश का इस्तेमाल करके डेट को चुका सकती है। वहीं पे PROMOTER की होल्डिंग देखी जाएगी तो 34% की। अब आप कहेंगे कि PROMOTER की होल्डिंग काफ़ी कम है और थोड़ा सा प्लेज भी कर रखा है, लेकिन जब मैं आपको कंप्लीट शेयर होल्डिंग पैटर्न दिखाऊंगा तो आपको ये कंपनी बहुत इंटरेस्टिंग लगेगी। साथ ही साथ यहाँ पे देख लीजिए प्रॉफिट ग्रोथ, कंपनी की प्रॉफिट ग्रोथ लास्ट ईयर की 48% की है, जो कि अपने आप में फिनोमिनल है। ज़बरदस्त यहाँ पे आंकड़े हमको दिखाई दे रहे हैं। और ये देख लीजिए कंपनी का नाम TATA कंज्यूमर प्रोडक्ट्स लिमिटेड। जी हाँ दोस्तों, अब टी के सेगमेंट में घर में इस्तेमाल करते होंगे TATA टी, या कॉफ़ी के सेगमेंट में, या यहाँ मान लीजिए आप वाटर, जो हिमालयन वाटर आता है वो भी यूज़ करते होंगे। साथ ही साथ फूड्स के सेगमेंट में भी ये कंपनी काम कर रही है, एक्सप्लोर कर रही है। तो ज़बरदस्त कंपनी प्रोडक्ट। अब देख लीजिए वॉरेन बफे जी बड़े-बड़े जो इन्वेस्टर है वो क्या सिखाते हैं, जिस भी कंपनी के प्रोडक्ट और सर्विसेज आप लोग इस्तेमाल कर रहे हैं उस कंपनी को स्टडी कीजिए और वहाँ इन्वेस्ट कीजिए जहाँ बिजनेस को आप इजीली अंडरस्टैंड कर सकते हैं। तो वही हमें करना है अगर हमें Investment में सक्सेसफुल बनना है तो। ये देख लीजिए एक लिस्ट मैंने यहाँ पे ये पूरा का पूरा इमेजेस लगाई है इनके प्रोडक्ट की। धीरे-धीरे पल्सेस यानी कि दालों के सेगमेंट में भी ये कंपनी काम करने वाली है। ये देख लीजिए TATA का सॉल्ट है, TATA का नमक है, वहीं इनकी चाय पत्तियां हैं, ये TATA संपन्न ब्रांड इनका नया आया है, हिमालयन वाटर जो मैंने बात की थी आप लोगों को। तो कंपनी अच्छा खासा काम करती चली जा रही है। TATA consumer products limited <clears throat> sorry, ऐसा नहीं है कि <coughs> सॉरी, ऐसा नहीं है कि केवल इंडिया में ही काम कर रही हो, पूरे वर्ल्ड वाइड आप लोग देख सकते हैं। Canada, UK, North America, Australia, Europe, Middle East, Africa, सभी जगह इस कंपनी की प्रेजेंस है और सभी जगह एक्सपोर्ट कर रही है और इवन इसकी सब्सिडरी कंपनीज भी सभी जगह। तो TATA consumer product limited is one of the leading companies of the TATA group. देख लीजिए TATA ग्रुप की लीडिंग कंपनियों में से एक कंपनी है TATA कंज्यूमर प्रोडक्ट्स लिमिटेड। इसका बिजनेस मॉडल मैंने आप लोगों को समझा दिया है। प्रोडक्ट्स की मैन्युफैक्चरिंग करती है, एफएमसीजी ये कंपनी है और HUL की हवा टाइट कर रखी है क्योंकि कम्पीट कर रही है ये कंपनी एफएमसीजी सेक्टर में। और एच, HUL जो है आज की डेट में एफएमसीजी सेक्टर का दिग्गज है। अगर कंपटीशन मिल रहा है तो बिल्कुल भैया HUL को भी मिलेगा। यहाँ देख लेते हैं कंपनी की सेल्स और कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट किस तरह के रहे हैं। 2019 में 7,252 करोड़ रुपए की सेल्स हुई, 2020 में 9,637 करोड़ रुपए की सेल्स हुई। ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखेंगे तो 753 करोड़ रुपए का हुआ था 2019 में और 2020 में 1,256 करोड़ का। और ओवर the long run आप लोग यहाँ पे इसको स्टडी कर सकते हैं, कंपनी की सेल्स और ऑपरेटिंग प्रॉफिट इंक्रीज होते गए हैं। शेयर होल्डिंग पैटर्न जिसके बारे में मैंने आप लोगों को बताया था, यहाँ देख लीजिए PROMOTER के पास हमेशा से अच्छे खासे शेयर्स बने रहे हैं, एफआईआई ने भी अच्छे खासे शेयर्स बना रखे हैं और डीआईआई ने भी, जो कि मैंने कहा था यहाँ पे हाई इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग है। देख लीजिए लगभग 39 टू 40 परसेंटेज की शेयर होल्डिंग इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग है। ये अपने आप में कंपनी की क्वालिटी को दर्शाता है कि कंपनी की क्वालिटी कितनी ज़बरदस्त है कि इंस्टीट्यूशनल बड़े-बड़े एनालिस्ट वहाँ पे बैठे हुए हैं, उनके पास रिसोर्सेज हैं स्टडी करने के लिए। अब रिटेल निवेशक आप और हमारे पास कितने रिसोर्सेज हैं, बहुत कम, टाइम बहुत कम, लेकिन ये पर्टिकुलर लोग जो बैठे हुए हैं स्टडी करते हैं, रिसोर्सेस हैं, आराम से इस्तेमाल करके तब जाके ये शेयर्स को खरीदते हैं। आप लोग देख लीजिए कितनी अच्छी खासी शेयर होल्डिंग यहाँ पे बनी हुई है। पब्लिक के पास 26% तक के शेयर बने हुए हैं। और जो कि मैंने आप लोगों को बात बताई थी, ये देख लीजिए, सबसे पहले TATA consumer products to acquire cereal and millet based snacks brand Soulfull. देख लीजिए एक्वायर कर रही है कंपनी को, तो इतना बड़ा धमाका ये कर रही है। और साथ ही साथ जो मैंने कहा था कि नोमुरा, एक पहले मैं यूएसए के साथ जो डील की बात कर रहा था उसके बारे में आप लोगों को बता देता हूं। TATA Consumer Products announced that the overseas step-down subsidiaries of TCPL in the USA have entered into an arrangement for the sale of its entire membership interest held in Imperial Group LLC and Southern Tea. यानी कि दो कंपनियां थी, इन दो कंपनियों में क्या था, कंपनी मतलब टाटा कंज्यूमर का भी शेयर था, लेकिन वो अपना पूरा इंटायर स्टेक यहाँ पे बेच रही है। और इसका मैं मेन रीजन बताता हूँ, अब इस न्यूज़ को बताने का मेन रीजन बताता हूँ। टाटा कंज्यूमर ने कहा है कि अपने कोर बिजनेस पे फोकस करेंगे, कोर बिजनेस पे फोकस करेंगे, और इसीलिए यूएसए में जो ये दो कंपनियां थी, टाटा कंज्यूमर की हिस्सेदारी अपनी वो बेच रही है अपने कोर बिजनेस पे फोकस करने के लिए। तो यही यूएसए के साथ जो डील थी, क्योंकि कंपनी को अपना कोर बिजनेस बढ़ाना है। वहीं देख लीजिए, अब देख लीजिए यहाँ पे नोमुरा, जो कि मैंने कहा था कि नोमुरा की पसंद है, तो नोमुरा ने क्या कहा, नोमुरा बताता है core business gains strong impetus, मतलब कंपनी का देख लीजिए, TATA consumer plans to double its direct reach to 1 million outlets over 12 month. मतलब एक मिलियन आउटलेट्स तक रीच अपनी बनाएगा 12 महीने के अंदर। तो which Nomura believes will meaningfully drive volumes and give a strong impetus to its core tea and salt portfolio. मतलब नोमुरा को भी ये लगता है, मीनिंगफुल लगता है कि हाँ अगर एक मिलियन आउटलेट तक इनकी रीच बढ़ती है 12 महीने के अंदर तो इनकी वॉल्यूम इंक्रीज होगा, जिससे कि इनका कोर बिजनेस है टी का और सॉल्ट का, वो अच्छा खासा बढ़ेगा इनका और इनकी जो ग्रोथ है वो अच्छी खासी हो जाएगी। तो यहाँ देख लीजिए इनके एक्सपेंशन प्लान जो कि मैंने आप लोगों को पहले बताया ही था, संपन्न ब्रांड के अंतर्गत ये धीरे-धीरे पल्सेस को भी ला रहे हैं। ये देख लीजिए TATA consumer focus on tapping the unorganised segment in the pulses and spices market. मतलब जो पल्स और स्पाइस मार्केट जो है अनऑर्गेनाइज्ड है आज की डेट में, उसको ये टैप करना चाहते हैं। ये बहुत बड़ी बात है। ये देख लीजिए Sampann brand gives the company a significant headroom for growth said Nomura. Nomura ने ऐसा कहा है। अब नोमुरा दिग्गज जानी मानी कंपनी है जो कि कंपनियों के ऊपर रिसर्च करती है। तो यहाँ देख लीजिए इंटरनेशनल फोकस, साथ ही साथ इंटरनेशनल फोकस भी कंपनी कर रही है। अब आज की डेट में देखेंगे TATA कंज्यूमर प्रोडक्ट लिमिटेड का तो छह सौ पचास रुपये के आसपास इसकी क्लोजिंग हुई है जब प्रीवियस ट्रेडिंग डे था। और ये देख लीजिए लॉन्ग टर्म का चार्ट हमेशा स्टडी करना चाहिए किसी भी कंपनी का कि अपर डायरेक्शन में मूव होता हुआ दिखाई दे रहा है या नहीं दिखा रहा है। किसी टाइम पे एक पैनी शेयर आज की डेट में एक MULTIBAGGER शेयर बना हुआ है। तो ज़बरदस्त कंपनी है, आज से पाँच से दस सालों तक इसको लेके चलिए, अच्छे खासे रिटर्न आप लोगों को जनरेट होते हुए यहाँ पे दिखाई देंगे, MULTIBAGGER रिटर्न इवन आप लोगों को मिलेंगे। साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन में तीन लिंक दिए गए, UPSTOX, Zerodha and Angel Broking, तीनों के लिंक पे क्लिक कीजिए, अकाउंट ओपन कीजिए, एंजॉय कीजिए तीनों की सर्विसेज। अगर आप लोग यहाँ पे इंट्राडे करते हैं तो फ्लैट ट्वेंटी रुपीज़ पर ऑर्डर चार्ज किए जाते हैं। डिलीवरी बेस्ड ट्रांजैक्शन के लिए कोई भी चार्जेस नहीं लिए जाते हैं। साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बगल में जो बेल का आइकन है उसे प्रेस कर दीजिएगा। इससे होगा क्या कि शेयर मार्केट के लेटेस्ट अपडेट आप लोगों तक पहुँचते रहेंगे और हम लोगों को भी इंकरेजमेंट मिलेगा और अच्छे अच्छे VIDEOS बनाने के लिए। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।